हम लोग बिहार के बारे में कुछ फैक्ट को याद कर लेंगे है इसको घोट लेंगे क्योंकि जो BPSC का जो पेपर है अलगवक हार एक पेपर में आपको यहां से प्रस्ट दिख जाएगा और इसको कर लेने के बाद आप ऐसे भी काफी काफी कॉन्फिडेंट हो जाएंगे ए बोधिवरिक्ष है यह राजकिये चिन्ने है ठीक है इसके अवरा राजकिये पसु जो है वो बैल है बैल राजकिये पसु है और राजकिये पक्षी जो है वो गोड़या हो गया राजकिये मचली है देसी मांगूर देसी मांगूर है वो हमारा राजकिये मचली है और राजक यह पुस्प जो है वो है गेंदा का फूल और राज की एवरिक्ष है पीपल तो यह सब जो है इसको देख लेंगे पिर आगे हम देखते हैं कि बिहार की अस्थापना कब हुई थी तो बिहार की स्थापना हुई थी एक अप्रेल 1912 को और इसकी जो आकरती है वो कैसी है तो आ जो भारत के कुल छेतरफल का हिस्सा अगर इसमें देखें तो है 2.86 2.86 जो है बारत के छेतरफल का हिस्सा हो गया बिहार की भूमी का छेतरफल के द्रिश्टी से भारत में इसका स्थान से रहा है और उत्तर से दच्छीन विश्टार है 345 किलो मिटर और पुड़ू से पस्चिम विश्टार है 483 किलो मिटर तो ये सब कुछ फैक्ट है जिसको के एकदम से रट लेंगे आसत वर्षा हम लोग देखें आसत वरषा से लेके एक दूबर प्रस्ना चुका है तो उसत वर्षा देखिए इसका 125 सेंटीमीटर है सालाना यानि एक जगा पर जो है इसकी वर्ष 12 120 सेंटीमीटर हो जाती है समुद्र तल से इसकी उचाई है 173 फीट और इसको देखे तो होगी 2021 में तो इसकी कुल जनसंख्या है कुल जनसंख्या है दस करोड चालिस लाक नीनानवे हजार 452 तो देखिए एक दम से इसको याद रख लिए क्योंकि 10 करोड 44 लाक और नीनानवे हजार आपको याद रहना चाहिए 452 तिरपन वगर नहीं भी याद रहे तो चलेगा खेर BPSC है बहुत सटा के देती है आकरे तो आप इसको अच्छे से देख लेंगे भारत की कुल जनसंख्या का प्रतीसत जो है वह 8.60% भारत का जो कुल जनसंख्या है उसके कॉर्डिंग इसका प्रतीसत है 8.60% यानि की भ पुरुस की जनसंख्या है पांच करोड ब्यालिस लाक अठात्तर हजार एक सव बावन यानि कि ये बावन दसमला एक चार प्रसेंट है और अब देखते हैं इसकी भागोलिक इस्थिति को देखते हैं तो ये जो है 24 डिग्री 20 मिनिट 10 सेकेंड उत्री अच्छान से 27 डिग इसको याद रखने का एक ही तरीका है कि बार बार देखिए आपको ये याद आ जाएगा बस इदम रटा जाएगा कोई दिकत नहीं आएगा इसमें बिहाराज का निर्मान एवं पुनर गठन तो प्राचीन काल में मगद वज्जी अंग आदी महाजन पदों के रूप में को यह और मच्राल में जो है मुग्रण ऐवं से रह्षा सूरी के अध़ीन प्रांतिय प्रसाषण ने гол की रूप में यह बना यह जैनी बिहार राजधानी नहीं रहा ये बस सिर्शा सुरीनेश को प्रांती राजधानी बनाया था वर्ष 1912 तक बंगाल प्रेशिदेंसी के अधिन रहा और 22 मार्च 1912 को बिहार एब उडिशा प्रांत के रूप में गठित हुआ एक अप्रेल 1936 को बिहार नामक प्रथक प्रांत का गठन हुआ वर्ष 1947 सुरतंतर भारत के राजधी के रूप में ये फिर इमर्ज हुआ वर्ष 1956 में बिहार के कुल जंगली भासा चेत्र बंगाल को अस्थांतरित हो गए बंगाली भासी चेत्र है यां बिहार के कुल बंगाली भासी चेत्र बंगाल में अस्थांतरित हो गए 15डलोंबर 2000 को बिहार से जहारखंट अलग हो गया और इस तरह से वर्तमान बिहार अस्तीत्ता में आया अब हम लोग यहां से पुरुसम ने देखा था अब इधर देख लेते हैं कि अगर देखे कुल महिलाओं की तो भारत बिहार में कुल महिलाओं की जो संख्या है वो है चार करोड़ अन्ठानवे लाख 21,295 जो कि कुल जन संख्या खा 47.86 परसेंट है यानि बिहार का लिंगानुपाद भी बिगड़ा हुआ है उतना नहीं बिगड़ा है लेकिन अभी भी बिगड़ा हुआ है कुल सिसु जो 6 वर्ष तक हैं उनकी संख्या है एक करोड़ 91,33,964 यानि 17.6 परसेंट यानि डेमोग्राफिक डिफिडेंट इसका अच्छा है हमारी ग्रोथ रेट अच्छी है पॉपुलिशन की कुल सिसु यानि 2-6 साल के जो पुरूस होंगे उनकी संख्या है 98,87,249 और कुल सिसु महिला जो 6 वर्ष तक हैं उनकी संख्या है 92,44,725 यानि कि आप देखिए तो 6 लाख बच्चियां अभी भी कम है जनसंख्या की दसकिये विर्धी दर अगर हम लोग देखें तो वर्ष 2001 से 2011 25.1 परसंट यानि भारत में 6 अस्था निस्का हो गया और जनसंख्या की औसत विर्धी वार्षिक औसत विर्धी जो है वो 2001 से लेके 2011 तक जो रही है वो रही है 2.54 प्रतिसद कुल जनसंख्या विर्धी वर्ष 2001 से 2011 के पीश जो रही है 2.11.344 यह अच्छी विर्धी है वार्षिक सर्वाधिक दसक्य विर्धी दर वाला जीला हो गया मधेपुरा यहां पर 31.1% की विर्धी होई है नियुन्तम दसक्य विर्धी वाला जीला हो गया गोपाल गंज यहां पर 19.0% की विर्धी होई है सरवाधिक जंसंख्या वाला जिला हो गया पटना 58,38,465 यहां की जंसंख्या है नियुंतर जंसंख्या वाला जिला हो गया सेखपुड़ा यहां पर 6,36,342 लोग है छेत्रफल की द्रिष्टी से सबसे बड़ा जिला है पश्चमी चमपारण 5,228 वर्ड किलो मीटर का है यह पश्चमी चमपारण तो यह कुछ facts and figures हैं इसको देख लेंगे अब लोग दूसरे facts पे चलते हैं इसको बस रट ही जाना है देखें छेत्रफल की द्रिष्टी से सबसे चोटा जिला है सीवर जनसंख्या घनत को हम लोग देखें तो पुड़े बिहार का 1106 व्यक्ति प्रतिवर्ड किलो मीटर है जनसंख्या घनत में भारत में अस्थान है इसका पर्थम यानि सबसे जनसंख्या घनत तो यहीं है बिहार का है कुल ग्रामीन जनसंख्या जो है वो है 9 करोड 23,416,436 यानी कुल जो चेतर है उसका 80 कुल जो जनसंख्या है उसमें 88.7% जनसंख्या जो है वो ग्रामीन चेतरों में निवास करती है कुल पुरुस जनसंख्या जो ग्रामीन में है उनकी संख्या है 4,80,73,850 और कुल मजला जनसंख्या जो ग्रामीन में है वो है 4,42,67,586 सहरी जनसंख्या है 1,17,58,016 जो 11,3% है कुल पुरुस जनसंख्या सहरी यह हो गया 62,4,307 और कुल महिला जनसंख्या सहरी हो गया 55,53,709 जन्म दर अगर हम लोग देख लें तो 30,9,3000 है अब मिर्तु दर है 7,9,000 सिसु मिर्तु दर जो है वो है 61,000 जिवीत जन्म और मातिर्तु मिर्तु दर है 331 एक लाख जिवीत जन्म पर यानि एक लाख महिलाई जो जन्म देती है बच्चों को उसमें 331 जन्म देने के दौरान ही उनकी मौत हो जाती है अधिक्तिम अनुसोचित जाती की जन्संख्या वाला जिला है गया जहां पे 30.4% जो है अनुसोचित जाती के लोग ढ़ते हैं और निवन्तम अनुसोचित जाती की जन्संख्या वाला जिला है शिवहर निवन्तम अनुसोचित जाती प्रतिसत वला जिला है किसंगंज जहां पे 6.7% जो है निवन्तम अनुसोचित जाती की लोग है राजी की कुल जनसंख्या में अनुसोचित जातियों का प्रतिसत है 15.72% अनुसोचित जनजातियों की अधिकतम जनसंख्या वाला जिला और प्रतिशत तो पश्चिम चंपारन है 6.4 यहां पे ट्राइब्स ज्यादा है निवन्तम अनुसोचित जनजातियों की जनसंख्या वाला जिला है सिवहर कुल जनसंख्या में अनुसोचित जनजातियों का प् प्रति एक हजार बालक पड़ा है लिंगानपात के द्रिष्टी से देश की राजी में क्रम है इसका चौवीसवा सरवाधिक लिंगानपात वाला जिला है गोपाल गंज यानि यहां पर जो है एक हजार एक हजार एक हजार एक हजार महिलाएग है एक हजार पॉरुस पर निवंगानपात वाला जिला है मोंगेर यहां पर आर्साच प्रभाबा पर समस्तिपूल जुमात्र 3.467 यह नगरिकृत है राजी चमेश सक्षर्तादर है 6.78 पुरूख सक्षर्तादरहैं 71.2 परसेंट महिला सक्षर्तादγरहैं 51.5 परसेंट कि साब ऑझांड मैं सरवाधिक सक्षर्तादरहbank प्रहतासं यहां 70.4% लोग साक्षर हैं नियुन्तम सक्षर्था दरवाला जिला है पूर्णिया यहां पे 51.1% लोग साक्षर हैं सक्षर्था की दिरिष्टी से देश में करम है 35 सब से नीचे है यह बिहार कई यूनियन टेरिटोरी से भी नीचे है तो इसको ध्यान रखेंगे इस तरह का कोश जेंगे दक आता है कई बर सरवाधीक सक्षर्था दर पूरूस यह रहतास ने 82.9% जो है यहां पर पूरूस सखषर है यहां सर्वाधिक साक्षर्था दर महिला यह रहतास वहां पे 63.0% महिला यह साक्षर है निन्यून्तम साक्षरता दर महिला जो है सार्सा में जहांपे 41.7% ही निन्यून्तम साक्षरता है राजकिय भासा हिंदी है दूतिय राजकिय भासा उर्दु है बिहार दिवस 22 मार्च को मना जाता है राजकिय मेखा दिवस जो है वो 3 दिसंबर को मना जाता है बिहार विद्याले प्रिक्षा समीती ने डॉक्टर राजेंद प्रसाद के जन्म दिवस 3 दिसंबर को परतेक वर्ष मेखा दिवस की रूप में मनानी का निर्ने लिया है भारत के कंठाहर तुझको ससत नमन वंदन विहार सरवाधिक जनसंख्या वाले जिले घटे करम में हैं सबसे पटना फिर पुडवी चमपारण फिर मुझापरपुर फिर मदुबनी नियुन्तम जनसंख्या वाले चार जिले हैं बढ़ते करम में सेखपुड़ा, सिवहर, अर्वल तथा लखी स्राय सरवाधिक जनसंख्या वाले चार जिले हैं घटे करम में सिवहर, पटना, दरभंगा तथा वैसाली नियुन्तम जनगनत वाले चार जिले बढ़ते क्रम में है कैमूर, जमुई, बाका तथा पश्मी चमपारन सरवाधिक छेतरफल वाले जिले घर्टे क्रम में है पश्मी चमपारन गया पुडवी चमपारन तथा रोतास निम्तम छेत्रफल वाले जिले हैं बढ़ते क्रम में सिवहर, अर्वल, सेखपुरा तथा लकी सराय सरवाधिक लिंगा अनुपात वाले जिले हैं घटते क्रम में गोपाल गंज, सिवाज, सारण तथा किसन गंज सरवादिक सक्षर्था दरवाले जिले घरते क्रम में हैं रोहतास, पत्ना, बोजपूर, मुंगेर नियुन्तम सक्षर्था दरवाले जिले हैं बढ़ते क्रम में पूर्णिया, सीतामडी, कटिहार, मदेपूरा सरवाधिक पुर्व सक्षर्था दर वाले जिले हैं घर्टे करमे रोहतास भोजपूर बक्सर और सिवान निम्र्थम पुर्व सक्षर्था वाले जिले बढ़ते करमे हैं पूर्णिया कटिहार सीतामडी सिवहर सरवाधिक महिला सक्षर्टा वाले जिले हैं घरते करमे रोहतास मंगीर पटना और अंगाबाद निम्रतब महिला सक्षर्टा वाले जिले बढ़ते करमे हैं सहरसा मधेपुड़ा पूर्णिया सीतामडी राजी में लोकसभा सदस्यों की जो संख्या है वो है 40 यानि यहाँ पे 40 लोकसभा के रिवाचन चेत्र है लोकसभा में अनुसोचित जाती है तू आरक्षित सीतने हैं 6 जिसे गुपाल गंज, हाजिपूर, समस्तिपूर, जमुई, गया रथा ससाराम राजी सवा सदस्यों की संख्या है 16, विधान सवा सदस्यों की संख्या है 243, विधान सवा में अनुसोचित जाती है तू आरक्षित सीतने हैं 40, विधान सवा में अनुसोचित जाती है तू आरक्षित सीतने हैं 2 है, कोटोडिया तथा मनिहारी में विधान परिशाद की संख्या है 75 राज की विधाई का है दुई सैदनिये बिहार में परमंडल है 9 यारी पटना सारण मगज दरभंगा तिरहुत पूर्णिया कोशी भागलपूर बिहार में कुल जिले है 38 अर्थीसवा जिला हो गया अडवल बिहार में कुल अनुमंडल तरसील है 101 उच नियाला है पटना राष्टिया पार्क है सिर्फ एक वालमिकी नगर राष्टिया उद्यान पस्चिमी चमपारण में ये टाई का रिजर्ब भी है वहाँ का सर्वादिक गर्म जिला और सर्वादिक थंठा जिला एक ही है वह गया सबसे कम वर्सावला जिला जो है वह और अंगाबाद सर्वादिक वर्ERसावला जिला हो गया किसंगंज समझे बड़ी सिच्हाई पृई mentorship या ग siysna और शॉपर बिहार की सकल घड़ेलू उत्पाद की विर्धीदर है 2016 के नुसार 10.3% अभी बढ़ गई है 11% से उपड़ हो गया तो राष्टी आउसत से अभी हमारी ज्यादा है तो मैं एकॉनोमिक सर्वे ले कि आऊंगा तो उसमें डिटेल होगा बिहार की सकल घड़ेलू उत्पाद वर्ष 2011-12 के में इस्थित मुल्य क्याधार पर परतिवेक्ती है 29,178 रुपे बिहार की सकल घड़ेलू उत्पाद के वर्थमान मुल्य वर्ष 2016-17 क्याधार पर परतिवेक्ती आया है 38,546 रुपे बिहार में मुद्रा स्फिति की समक्र द की पर्तिव्यक्ति आये संपुन भारत के ओसत का 32.4 परसेंट था पर्तिव्यक्ति आये की तालिका में बिहार के स्थिति देश के सभी राजियों से निम्न है राज में पर्तिव्यक्ति विकास वै वर्ष 2016-17 में रहा 3766 रुपे अभी डेटा चेंज हो गया है एकोनोमिक लिए किया है राज्य पाल अभी हैं वह फाकू चौाल darf यॉणि नेल हो पागू चौहान पिहार के राजब्य विवंसर हो फागू चो चौहान तापको फागू-चौहान धयान रखना है कि इसको हटायी दिजिए इसको करते यह कुछ नहीं है कुश बिदहान वो बहुम्मद हारुन रसीद और विधान सवा अदेक्षे विजय कुमार चौधरी मुखेने आदीज जो हैं वो हैं मुकेश आड़सा हैं फिर हम लोग देख लेते हैं बिहार में कुछ प्रागेहातियासिक अस्थाल जो हैं वो हैं चिरांग चिरांद मुंगेर सारन में हैं सोनपूर सारन में हैं मनेर पटना में हैं राजगीर नालंदा पाटली पुत्र बड़ावर पहारिया आदी ये परागेतिहासिक अस्थाल हैं एतिहासिक अस्थाल को हम लोग देखें तो पराचीन पासान कालीन अस्थाल वो हैं मुंगेर नालंदा कैमोर की पहारिया आदी मद पासान कालिन अस्थल है मुंगेर नलंदा नवादा जमुई नव पासान कालिन अस्थल है चिरांद सुएदपूर वैसाली में सेनवा रोहतास में मनेर पतना में ये आदी तो ये जो फैक्ट है इनको तो आपको बिल्कुल घोट लेना है ये अभी जो इंटर्वियों का उसके लिए और जो लोग प्री दे रहे हैं उनके लिए दोनों के लिए समान रुप से काफी उपयोगी है इसको बस खोट लेना है एक आद कोश्चन अगर यहां से दिग गए तो आपका बेनिफिट है एक कोश्चन नहीं बन रहा दरसल अगर आपको एक आद कोश्चन ही एक्स्ट्रा बन जाता है तो आप मेरिट लिस्ट में या तो रह सकते हैं या तो बाहर निकल सकते हैं चलिए इतना ही धरन्यवाद